नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एग्रीकल्चर की क्लासेज में। आज हम लोग का अगला टॉपिक है जो कि Soil Science से है। Soil में जो मिनरल्स और न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं उनमें जैविक घटक भी शामिल होते हैं, तो इन सबको जो है पढ़ेंगे। एक लंबा चैप्टर है, तो आज इसके जो है पहले भाग में हम देखते हैं कि कौन-कौन से जो है खनिज और जैविक घटक इसमें पाए जाते हैं। और खनिज में भी कई सारे डिवीजन हैं, essential nutrients, macro elements, micro elements, तो उसको हम अलग-अलग करके पढ़ेंगे। तो जैसा कि पहले भी मैंने बताया है कि Soil Science जो है आपकी परीक्षा यानी राज्य कृषि सेवा परीक्षा 2020 के सिलेबस में सबसे बड़ा पोर्शन है। लगभग 30 से 35% पोर्शन जो है Soil Science अकेले कवर करता है, इसलिए ये अति संभावित है कि इससे सबसे ज़्यादा प्रश्न आपसे पूछे जाएं, इसलिए इसको अच्छे से पढ़िए और समझते चलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। राज्य कृषि सेवा परीक्षा के लिए जो लोग भी क्लासेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो ऑनलाइन वीडियो क्लासेज आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आपको Join Agri लिखकर इस नंबर पर यानी 9506742546 पर WhatsApp के माध्यम से भेजना होगा। यहाँ पर जो है वीडियो क्रैश कोर्स में आपको वीडियोस मिलेंगे एग्रीकल्चर सब्जेक्ट के और जीएस के, दोनों के ही कंप्लीट वीडियो मिलेंगे और साथ में जो है जितने भी नोट्स होंगे महत्वपूर्ण वो सभी आपको पीडीएफ के फॉर्म में दिए जाएंगे। एक और हम लोगों ने इसमें व्यवस्था की है, क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो केवल एग्रीकल्चर का ही क्रैश कोर्स, क्रैश कोर्स या विडियो कोर्स लेना चाहते हैं, तो एग्रीकल्चर सेगमेंट को अलग भी कर दिया गया है। अब अगर आप केवल एग्रीकल्चर जो है सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, जीएस में आप इंटरेस्टेड नहीं है या आपको लगता है कि जीएस आप स्वयं तैयार कर लेंगे, तो एग्रीकल्चर का भी आप जो है विडियो कोर्स ले सकते हैं। उसमें भी आपको सारे लेक्चर्स और पीडीएफ जो है उनकी नोट्स की प्राप्त हो जाएगी। तो प्रोसीजर आपको बता दिया गया है। आप कोई और भी जानकारी चाहते हो तो इस नंबर पर सीधे कॉल भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमको ये समझना होगा कि खनिज आखिर क्या होता है। खनिज हम लोग जानते हैं, जिसको इंग्लिश में Mineral कहते हैं, लेकिन अगर एक इसकी सिस्टमैटिक परिभाषा जो है देनी हो तो हम जो है खनिज को किस तरह से डिफाइन करेंगे, ये जो है एक महत्वपूर्ण बात है। तो एक निश्चित रूप में होने वाली अकार्बनिक पदार्थ होता है खनिज, जिसमें एक निश्चित रासायनिक संरचना होती है, यानी उसका एक फिक्स केमिकल कंपोजिशन होता है और विशिष्ट भौतिक गुण होते हैं, जो है इसकी कुछ स्पेशल फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं, तो ये खनिज कहलाता है। इसमें आमतौर पर कुछ निश्चित अनुपात में दो या दो से अधिक तत्वों की रासायनिक मिश्रण या केमिकल मिक्सचर होते हैं, जिसे खनिज या Mineral कहते हैं।
तो कुल मिलाकर एक खनिज में दो या दो से अधिक जो है तत्वों का रासायनिक मिश्रण होता है, केमिकल मिक्सचर होता है, जिसे हम खनिज कहते हैं। अब खनिज पोषण या Mineral nutrients क्या होते हैं? इन्हीं मिनरल्स से जो न्यूट्रिएंट्स प्राप्त होते हैं, जो पौधों के लिए ज़रूरी होते हैं, वो जो है अलग होते हैं। क्योंकि अगर हम देखें तो लगभग 40 तरह के जो है प्लांट न्यूट्रिएंट्स होते हैं, लेकिन उनमें से जो आवश्यक हैं पौधों के लिए वो मात्र जो है 17 होते हैं। तो किसी भी प्राणी, विशेषकर प्लांट्स की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, को अपना जीवन काल पूरा करने के लिए कई पोषक तत्वों की, कई जो है न्यूट्रिएंट्स की आवश्यकता होती है। और ये न्यूट्रिएंट्स कहाँ मिलते हैं? उसको बाहर से मिलते हैं। जैसे पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा अपना भोजन बनाते हैं और वो स्वयं बनाते हैं, इसीलिए वो जो है उत्पादक कहलाते हैं। तो इसके लिए जो है वो बाहर से कार्बन डाइऑक्साइड, सूर्य का प्रकाश ग्रहण करते हैं और उससे जो है कार्बोहाइड्रेट वो उत्पादित करते हैं। मिट्टी से आवश्यक पोषक तत्वों यानी Essential nutrient elements की कमी होने पर पौधे अपना लाइफ साइकिल जो है उसको पूरा करने के लिए बाहरी अकार्बनिक पोषक तत्वों यानी इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट एलिमेंट्स की आपूर्ति पर निर्भर करते हैं। इस प्रकार जब खनिज तत्वों की पूर्ति को कृत्रिम रूप से पूरा किया जाता है, यानी जो खनिज तत्व हैं जब इनकी कमी हो जाती है, इनको कृत्रिम रूप से बाहर से आर्टिफिशियली पूरा किया जाता है, तो इस खनिज तत्वों की आपूर्ति को ही खनिज पोषण या Mineral न्यूट्रिशन या Mineral nutrients कहते हैं। पौधे पौधों के शरीर में कई तत्वों की उपस्थिति होती है, परंतु केवल कुछ तत्व ही आवश्यक पोषक तत्व, जिसको हम इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स कहते हैं या Essential elements कहते हैं, उसकी श्रेणी में रखा जाता है। उनमें से कुछ आवश्यक तत्व मृदा से अकार्बनिक यानी इनऑर्गेनिक आयन के रूप में पौधों द्वारा अवशोषित किए जाते हैं। सारे जो है इनऑर्गेनिक फॉर्म में जो है कुछ उसमें से जो मिनरल्स होते हैं वो पौधों की जड़ों के द्वारा जो है मिट्टी से अवशोषित कर लिए जाते हैं। ये पोषण तत्व या जो है न्यूट्रिएंट एलिमेंट जो होते हैं पौधों की वृद्धि और विकास के लिए आवश्यक होते हैं। इस प्रकार मृदा से प्राप्त अकार्बनिक आयन खनिज पोषण तत्व कहलाता है, क्योंकि ये जो है एलिमेंट्स जो होते हैं ये Soil में मिनरल्स से जो है उपलब्ध होते हैं, खनिज से उपलब्ध होते हैं। अब जो आवश्यक पोषक तत्व हैं इनकी पहचान से संबंधित कुछ जो है यहाँ पर हम बात करेंगे और इसमें एक साइंटिस्ट का नाम आएगा जिनके बारे में प्रायः जो है प्रश्न पूछा जाता है, उनका नाम है आर्नन। तो आवश्यक पोषक तत्वों के बारे में सबसे पहले 1939 में आर्नन एवं स्टाउट ने बताया था। इन्होंने ही बताया कि कुछ ऐसे जो है Mineral elements होते हैं जो पौधों के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं और उसके बगैर जो है पौधों की ग्रोथ रुक जाती है।
फिर उन्होंने अपनी ही बात की एक जो है रिवाइज्ड व्याख्या की, संशोधित व्याख्या की, और 1950 में जो है वो व्याख्या प्रस्तुत की प्रस्तुत की गई। फिर आर्नर ने 1955 में, फोर में एक सिद्धांत दिया 1954 में, जिसको कहा क्राइटेरिया ऑफ इसेंशियलिटी। ये प्रश्न ऐसे ही आपसे पूछा जा सकता है कि क्राइटेरिया ऑफ इसेंशियलिटी किसने दिया, इसको हिंदी में कहेंगे अनिवार्यता की कसौटी। तो जिन्होंने उस समय कुल 16 आवश्यक पोषक तत्वों की जानकारी दी। आर्नर ने बताया कि जो है जो इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होते हैं पौधों के लिए वो कितने होते हैं, 16 होते हैं। उनके अनुसार जो है ये 16 थे। और ये निकिल जो है ये 17वां एलिमेंट जो है कब जोड़ा गया है, अभी रिसेंटली जोड़ा गया है। और ये जो है पता, अगर हमको पौधों में ये पता लगाना हो कि पौधों में क्या-क्या मिनरल्स न्यूट्रिएंट्स होते हैं तो हम उसका कैसे पता लगा सकते हैं, तो उसकी जो साइंटिफिक विधि है, किसी भी पौधे को भस्म करके उसका जो है जो राख होती है उस राख की एनालिसिस का की जाती है। तो पौधे की राख को हम क्या कहेंगे, प्लांट ऐश कहेंगे। इसी के रासायनिक विश्लेषण करने पर पता चलता है कि कुल 40 एलिमेंट्स हैं, कुल 40 तत्व ऐसे हैं जो उसमें पाए गए, लेकिन पौधों की ग्रोथ के लिए, वृद्धि के लिए जो इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स हैं वो कितने हैं, मात्र 17 हैं, 17 हैं वो कुल। अब आर्नर ने जो सिद्धांत दिया उन्होंने कुछ विशेषताएं बताई जो है प्लांट न्यूट्रिशन के बारे में। तो उन्होंने बताया कि जो खनिज पोषक तत्व हैं इनकी कमी होने से पौधा अपना जीवन चक्र यानी लाइफ साइकिल, अब लाइफ साइकिल क्या होता है, जैसे उसको अगर वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन करना है, वेजिटेटिव ग्रोथ करनी है, या उसका जो है रिप्रोडक्टिव स्टेज है, इसको पूरा करने में वो जो है असमर्थ हो जाते हैं, पूरा नहीं कर सकते हैं। फिर उन्होंने बताया कि किसी तत्व की कमी को उसकी उसी तत्व के माध्यम से पूरा किया जा सकता है। तो ये उन्होंने उस समय बताया था, कब, 1954 में। आज की डेट में ये जो है गलत प्रूव हो गया है, आगे हम इसके बारे में बात करेंगे। फिर तीसरा उन्होंने बात की थी कि जो पोषक तत्व हैं, न्यूट्रिएंट एलिमेंट हैं, इसका प्रत्यक्ष प्रभाव पौधे पर होता है और पोषण और उपापचय यानी मेटाबॉलिज्म में ये प्रत्यक्ष रूप से सम्मिलित रहता है। तो ये सो इसके जो है विशेषताएं हो गई पोषण की। अब उन्होंने जो दूसरा पॉइंट कहा था कि किसी तत्व की कमी को केवल उसी तत्व के माध्यम से पूरा किया जा सकता है। अगर ये बात सही होती तो कैल्शियम की कमी को केवल कैल्शियम से हम सही कर सकते थे, निकिल की, मॉलिब्डेनम की, ऐसी स्थिति में जो है बहुत मुश्किल हो जाती कि हम पौधों में कमी को कैसे पूरा करें, क्योंकि हम ज़रूरी नहीं कि हम उसी फॉर्म में उसको दे पाएँ या एग्जैक्टली तो हमारे पास फर्टिलाइजर्स नहीं अवेलेबल होते। तो ये जो है जो मॉडर्न एक्सपेरिमेंट हुए उन्होंने बताया कि तीनों जो उपरोक्त विशेषताएं उसमें से पहला और तीसरा तो सही है, लेकिन जो दूसरा है वो अनुसंधानों के माध्यम से गलत प्रमाणित हो गया और उसके विकल्प बताए गए। विकल्प कैसे जो है कि मान लीजिए मॉलिब्डेनम की कमी है किसी में, किसी पौधे में, और मॉलिब्डेनम की कमी को हम जो है वैंडियम के माध्यम से रिप्लेस कर सकते हैं, वैंडियम से जो है उसकी प्रतिपूर्ति कर सकते हैं, उसको रिम्बर्स कर सकते हैं। इसी तरह से क्लोराइड की अगर कमी है तो उसको हम ब्रोमीन के माध्यम से रिप्लेस कर सकते हैं। जरूर अगर हमारे पास क्लोराइड नहीं उपस्थित है या हम क्लोराइड नहीं दे पा रहे हैं तो हम उसको ब्रोमीन अगर दे देंगे पौधे को तो जो क्लोराइड की कमी है और उसके कारण जो जो उसकी मेटाबॉलिज्म प्रभावित हो रहा था वो सब चीज़ें अपने आप सही हो जाएंगी। इसी तरह से पोटेशियम की कमी को रुबिडियम सही कर सकता है और कैल्शियम की कमी को स्ट्रॉन्शियम सही कर सकता है। तो ये जो है मॉडर्न एक्सपेरिमेंट्स में शो हुआ कि ज़रूरी नहीं है कि उसी तत्व को उसी तत्व के द्वारा ही रिप्लेस किया जाए, कुछ उसके पूरक तत्व भी हो सकते हैं जो उसके जगह काम करेंगे। तो इस प्रकार एक पोषक यानी न्यूट्रिएंट एलिमेंट तत्व की कमी दूसरे पोषक तत्वों के माध्यम से भी पूरी की जा सकती है। तो ये आर्नन के सिद्धांत पे जो है जो कमियां थी उसको बाद में पहचाना गया। आर्नन के अनिवार्यता की कसौटी यानी क्राइटेरिया ऑफ एसेंशियलिटी के आधार पर सिर्फ 16 तत्व आवश्यक माने गए थे। उन्होंने कहा था कि 16 तत्व आवश्यक हैं और उस समय के लिहाज से जो है उनकी ये खोज, क्योंकि उन्नीस सौ चौवन में उन्होंने ये बताया था, ये बहुत ही महत्वपूर्ण थी। परंतु अभी इसमें एक और तत्व जो है निकिल को जोड़ दिया गया है। अब कुल जो है हमारे पास जो इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स की संख्या है वो कितनी है, 17 हो गई है। अब ये जो इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स हैं इसमें से कुछ बेसिक न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं, जैसे कि कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। इनको बेसिक न्यूट्रिएंट्स या स्ट्रक्चरल न्यूट्रिएंट्स भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि जो पौधे का शरीर है वो मूल रूप से इन्हीं तीन चीज़ों से, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बनता है। तो ये बेसिक न्यूट्रिएंट्स आमतौर पर पौधों को पर्याप्त मात्रा में हवा, मृदा और जल यानी पानी के माध्यम से मिल जाते हैं। इसके लिए उनको विशेष जो है एफर्ट नहीं करना पड़ता है। अब दूसरी कैटेगरी उन्होंने बताई थी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की, तो उसमें दो तरह से होते हैं, एक प्राइमरी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होता है, एक सेकेंडरी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होता है। तो जो प्राइमरी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होता है इनको हम एनपीके कहते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। पोटेशियम को जो है सामान्यतः हम पोटास कहते हैं। तो प्राइमरी माइक्रोन्यूट्रिएंट हमारे खेतों की पारंपरिक उर्वरक यानी ट्रेडिशनल फर्टिलाइजर के अंतर्गत आता है। आपसे पूछा जा सकता है ट्रेडिशनल फर्टिलाइजर क्या है, तो आपको बताना होगा ट्रेडिशनल फर्टिलाइजर हमारा एनपीके है।
नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। आगे बढ़ते हैं। अब सेकेंडरी macronutrients, सेकेंडरी macronutrients कौन से हैं? अभी हम ध्यान दीजिएगा, macronutrients की बात कर रहे हैं, जो जो है पौधों को प्रचुर मात्रा में चाहिए होते हैं, जिनकी मतलब ज़्यादा मात्रा चाहिए होती है। अभी इसकी स्पेसिफिक हम जो है परिभाषा भी देखेंगे। तो सेकेंडरी माइक्रोन्यूट्रिएंट ये पौधे के कायिक एवं जनन अवस्था के लिए अत्यंत आवश्यक होते हैं, जो किसी पौधे के स्वस्थ ग्रोथ के लिए यानी हेल्दी ग्रोथ के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। अब आप देख लीजिए, calcium, magnesium, sulphur, iron, zinc, molybdenum, chlorine, ब्रोमी, ब्रो, बोरान, कॉपर और मैग्नीज, ये सभी जो है क्या है, सेकेंडरी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं। इसके अलावा तीन ऐसे न्यूट्रिएंट्स हैं जो अदर्स की कैटेगरी में आते हैं। ये तत्व मुख्यतः ज़्यादा प्रयोग नहीं किए जाते हैं, अतः ये पौधे विशेष, किसी विशेष पौधे में इनकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ही जो है इनका यूज होता है, जैसे कि निकिल, सिलिकॉन और कोबाल्ट, ये जो है उन्होंने बताया था। फिर कई बार अलग-अलग पोषक तत्वों की कमी के लक्षण पौधों में एक जैसे दिखाई देते हैं। जैसे मान लीजिए हमने कहा कि नाइट्रोजन के कारण जो है उसमें पत्तियां वो जो है उनका कलर जो है हरा रंग हल, हल्का हो जाता है, लेकिन हो सकता है किसी और तत्व के कारण भी ऐसा हो, तो कभी-कभी मिक्स प्रभाव भी होते हैं। तो ऐसी अवस्था में उस खेत की मृदा की जांच करने से उक्त तत्व के अभाव की जानकारी हो जाएगी और खेत के आवश्यक पोषक तत्वों की कमी को पूरा किया जा सकता है। यानी केवल लक्षणों के आधार पर हम ये नहीं कह सकते हैं। कुछ लक्षण तो बहुत स्पेसिफिक हैं कि जो है वो मान लीजिए कोई बीमारी है वो उसी से होती है, लेकिन जो है कुछ ऐसे लक्षण होते हैं जो फिजिकल जिसको हम देखते हैं, मान लीजिए पीलापन है, उसमें जो है भूरापन पत्ती का आना, पत्ती का जो है मुरझा जाना, तो ये जरूरी नहीं कि एक ही के कारण हो, ये दो तीन एलिमेंट्स के कारण जो है ऐसा हो सकता है। तो इसके लिए जो है सॉइल टेस्टिंग बहुत ज़रूरी होती है। अब जो न्यूट्रिएंट एलिमेंट है इनको दो बड़ी कैटेगरी में बांटा जाता है। एक तो हो गए आवश्यक पोषक तत्व जिनको हम कहते हैं essential nutrient element, ये कितने हैं, सत्रह हैं। और एक होते हैं Beneficial nutrient elements जो कि लाभदायक पोषक तत्व हैं, ये जो है उन सत्रह के अलग होते हैं और ये किसी न किसी एक विशेष पौधे को, विशेष फसल को फायदा पहुंचाते हैं। इनका ऐसा यूज नहीं होता कि ये सभी पौधों के लिए एक समान उपयोगी हों। तो अब हम जो है इसको इस नज़रिए से देखते हैं, न्यूट्रिएंट एलिमेंट जो है आवश्यक पोषक तत्व हो गया, इधर लाभदायक पोषक तत्व हो गए।
आवश्यक में सत्रह आवश्यक पोषक तत्व आते हैं और लाभदायक में भी कई सारे आते हैं जिसको हम देखेंगे। तो ये किसी विशेष पोषक तत्वों की पूर्ति जिनका प्रयोग विशेष फसलों में ही किया जाता है उसके लिए काम आते हैं, इसीलिए इनको लाभदायक या बेनिफिशियल न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। अब हमारा पहला कैटेगरी है Essential nutrient element. तो आवश्यक पोषक तत्व उन पोषक तत्वों को कहते हैं जिनकी कमी के बिना पौधा अपनी वानस्पतिक एवं प्रजनन अवस्था को पूरा नहीं कर सकता, यानी वेजिटेटिव ग्रोथ और रिप्रोडक्टिव फेज को अपने जो है वो पूरा नहीं कर सकता है, वो आवश्यक होते हैं। यानी इनके बिना पौधे का काम नहीं चल सकता। अगर इनकी कमी हो जाएगी तो पौधे में कुछ ना कुछ बीमारी, कुछ ना कुछ समस्या आ जाएगी। किसी विशेष पोषक तत्व की कमी के को केवल उसी के द्वारा ही ठीक किया जा सकता है, जैसे नाइट्रोजन की पूर्ति को यूरिया से पूरा किया जाता है और एवं उस पौधे की तत्व की क्राइकी का पादप में सीधा योगदान हो। तो अगर हमको नाइट्रोजन की कमी पौधे को हो गई है तो नाइट्रोजन की पौधे की जो कमी है, नाइट्रोजन की जो कमी है पौधे में, वो हम यूरिया खाद के द्वारा जो है पूरा कर सकते हैं। तो इस प्रकार पौधे के लिए कुल सत्रह खनिज पोषक तत्वों को आवश्यक पोषक तत्वों में शामिल किया गया है। अर्थात इन सत्रह खनिज पोषक तत्वों को सभी पौधों के लिए आवश्यकता अनुसार प्रयोग किया जा सकता है। ये ऑलमोस्ट ऑल प्लांट्स के लिए इक्वली इंपॉर्टेंट होते हैं, तभी जो है इनको केवल सत्रह के, ऐसे तो हमारे पास जो है चालीस से ज़्यादा जो है इस तरह के एलिमेंट्स हैं। अब दूसरी कैटेगरी थी लाभदायक वाली, बेनिफिशियल वाली। तो आवश्यक पोषक तत्वों के अलावा कुछ पोषक तत्व ऐसे भी होते हैं जो सभी फसलों के लिए आवश्यक नहीं है, परंतु कुछ फसलों के लिए विशेष रूप से लाभदायक हैं। अब आपसे एग्जाम्पल पूछ लिया जाए मान लीजिए एग्जाम में कि जो है इनमें से बेनिफिशियल न्यूट्रिएंट्स एलिमेंट्स कौन-कौन से हैं, तो कुछ नाम यहाँ पर याद रख लीजिए। Cobalt, vanadium, silicon, sodium, aluminium, iodine, selenium, rubidium, chromium, arsenic, gallium. ये जो है बहुत ही कम मात्रा में आवश्यक होते हैं, लेकिन इनके, इनका क्या होता है, ये प्लांट स्पेसिफिक होते हैं। ये, ये सभी के लिए एक बराबर जो है योगदान नहीं देते हैं उनकी ग्रोथ में, ये किसी प्लांट के लिए स्पेसिफिकली जो है उनका योगदान देते हैं। तो ये पोषक तत्व केवल विशेष प्रकार के पोषण को पूरा करने के उद्देश्य से कुछ चुनिंदा फसलों में ही योगदान देते हैं। जैसे अब इसको एग्जाम्पल में भी समझ लीजिए कि क्या है, जैसे चुकंदर है तो इसमें सोडियम जो है बहुत ही लाभदायक होगा। सोडियम का अगर उसमें प्रयोग किया जाएगा, अगर सोडियम अधिक है मिट्टी में तो जो है चुकंदर की फसल की अच्छी ग्रोथ होगी। इसी तरह से धान और गन्ने के केस में सिलिकॉन का जो है बहुत ही प्रभाव पड़ता है, सिलिकॉन से अच्छी ग्रोथ होती है।
दलहन पौधे जो होते हैं, लेग्यूम, लेग्यूमिनस प्लांट्स जो होते हैं, उसमें नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए कोबाल्ट, निकिल और वेनेडियम, ये तीनों ही जो है अपना जो है एक मेजर रोल प्ले करते हैं। तो नाइट्रोजन फिक्सेशन में भी जो है बेनिफिशियल कुछ एलिमेंट्स हैं जिनका यूज होता है, कोबाल्ट, निकिल और वेनेडियम। अब इसको हम जो है अगले लेवल पर चलते हैं, इसको जो है एक ब्रॉड में समझने का कोशिश करते हैं। अब हम यहाँ पर केवल आवश्यक पोषक तत्वों की बात करेंगे, लाभकारी वाले की यानी बेनिफिशियल की बात यहाँ पर खत्म हो चुकी है। तो आवश्यक में जो है सबसे पहली कैटेगरी होती है संरचनात्मक, जिसको हम स्ट्रक्चरल न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। इसको इसलिए क्यों कहते हैं? क्योंकि ये पौधों की जो बेसिक संरचना होती है, जो पौधे, जैसे हम कहते हैं ना कि हमारा शरीर पंच तत्व से बना है, तो ये मान लीजिए कि पौधों की जो बेसिक संरचना है वो इन तीन से ही होती है, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। इनके बिना पौधे का शरीर ही नहीं बनेगा। बाकी और सारे जो है एलिमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं उसकी ग्रोथ के लिए, उसकी जो है रिप्रोडक्शन के लिए, उसके विभिन्न लाइफ साइकिल के स्टेजेस के लिए, लेकिन ये जो है प्लांट को ही बनाने में सबसे ज़्यादा कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, इसीलिए हम इसको संरचनात्मक या स्ट्रक्चरल न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। दूसरी तरफ आते हैं हम खनिज पोषक तत्व। खनिज क्यों कहते हैं? क्योंकि ये जो है खनिज के माध्यम से, मृदा के माध्यम से जो है पौधों को प्राप्त होते हैं। अब इनमें दो कैटेगरी होती है, एक तो मुख्य पोषक तत्व जिनको हम मेजर न्यूट्रिएंट्स कहते हैं या इनको हम माइक्रो न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो है इनकी क्वांटिटी ज़्यादा चाहिए होती है, ज़्यादा मात्रा में पौधों को रिक्वायर्ड होते हैं। और दूसरी कैटेगरी होती है माइक्रो न्यूट्रिएंट, क्योंकि ये सूक्ष्म मात्रा में, कम मात्रा में पौधों के लिए रिक्वायर्ड होते हैं। अब ये जो मुख्य पोषक तत्व हैं इनको भी जो है दो भागों में बांटते हैं। एक तो प्राथमिक मुख्य पोषक तत्व या इसको जो है प्राथमिक पोषक तत्व भी कहते हैं। तो अगर हम प्राथमिक लिखेंगे तो ये ज़्यादा स्पष्ट होगा। इनको हम प्राइमरी मैक्रोन्यूट्रिएंट्स कहते हैं, यानी मैक्रोन्यूट्रिएंट्स के दो भाग हो गए, प्राइमरी मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और सेकेंडरी मैक्रोन्यूट्रिएंट्स। प्राइमरी मैक्रोन्यूट्रिएंट्स कौन से हैं? नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास। बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो ये आपको जो है ये याद रखना है, एनपीके है ये, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटास है ये। इसी तरह से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, पूछा जाएगा कि प्राइमरी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स इनमें से कौन सा है या कौन सा नहीं है, विकल्प उसी हिसाब से सेट कर दिए जाएंगे। सेकेंडरी में कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर हो गए, तीन इधर भी आ गए। अब बचे हुए जो हो गए वो सूक्ष्म पोषक तत्व हैं, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं, जिनकी कम मात्रा में जरूरत होती है। Iron, zinc, manganese, copper, boron, molybdenum, chlorine और निकिल। तो आवश्यक पोषक तत्वों को पौधे उसी रूप में ग्रहण करते हैं। कैसे? अब जैसे हमने कहा कार्बन, तो ऐसा तो है नहीं कि कार्बन मिट्टी में बिखरा हुआ पड़ा है या ऑक्सीजन बिखरा हुआ पड़ा है या नाइट्रोजन ऐसे बिखरी हुई पड़ी है। पौधे नाइट्रोजन को कैसे लेते हैं? नाइट्रोजन को जो है अगर प्राप्त करना होगा तो या तो वो एन ओ थ्री या एन फोर एच अमोनियम से जो है वो नाइट्रोजन को ग्रहण करेंगे। और इसमें मदद कौन उनकी करता है? नाइट्रोजन फिक्सेशन वाली प्रोसेस करती है, जिसको हम आगे चल के पढ़ेंगे। इसी तरह से कार्बन, कोई ऐसा नहीं कि कार्बन जो है खेतों में बिखरा पड़ा है और जो है मिट्टी से सीधे पौधे, पौधे अवशोषित कर लेंगे उसको। एलिमेंटल कार्बन जो है कहीं नहीं पाई जाती है। तो कार्बन कहाँ से मिलेगी? कार्बन डाइऑक्साइड से मिलेगी। हाइड्रोजन कहाँ से मिलेगी? पानी से मिलेगा, एच टू ओ से मिलेगा। ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगी? ऑक्सीजन या तो वायुमंडलीय ऑक्सीजन से मिलेगी या जो है हाइड्रोजन, अ, वाटर से मिलेगा। तो इसी तरह से आप देख सकते हैं पोटास, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सल्फर, इनके जो है प्रतीक चिन्ह दिए हुए हैं, सिंबल्स दिए हुए हैं जो आपको याद रखना है। और साथ में इनके सोर्सेज क्या हैं ये भी महत्वपूर्ण है, जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए कि आखिर जो है पौधों में जो ये एलिमेंट्स जा रहे हैं इनका एक्चुअल फॉर्म क्या है। आयरन हमने इस तरह से लिख दिया, लेकिन आयरन यही वाला आयरन वो नहीं ले सकता है। आयरन उसको कौन सा आयरन जो है पौधा ग्रहण करेगा? ये फॉर्म जो है पौधा ग्रहण करेगा। आगे बढ़ते हैं, आवश्यक पोषक तत्व और उनके स्रोत अब हम देख लेते हैं। तो पौधों के लिए आवश्यक पोषक तत्व मुख्यतः तीन स्रोतों से प्राप्त होते हैं। पहला तो हवा हो गया, कई सारे पोषक तत्व हवा से मिल जाते हैं, पानी से हाइड्रोजन वाले और ऑक्सीजन वाले एलिमेंट आ गए, और मृदा ठोस पदार्थ, यानी मैक्सिमम तो आपको जो है मृदा ठोस पदार्थ से मिलेंगे। मृदा ठोस पदार्थ की दो अवयव होते हैं, एक तो मृदा खनिज पदार्थ होता है और मृदा हैविक या मृदा कार्बनिक पदार्थ होता है, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम ह्यूमस कहते हैं, जो मिट्टी का जैविक अंश होता है, जिसको हम आगे चल के डिटेल में पढ़ेंगे। तो मृदा, मृदा के जो है दो भाग हो गए, मृदा खनिज पदार्थ और मृदा कार्बनिक पदार्थ। चट्टानों के अपक्षयन से मिट्टी का निर्माण कैसा होता है? जो धरातल के नीचे चट्टानें उनके लगातार अपक्षयन होते होते जो है मिट्टी का जो है निर्माण होता है, सॉइल प्रोफाइल बनती है।
तो चट्टानों के अपक्षयन से मिट्टी का निर्माण होता है, जिससे उनमें धारित खनिज पदार्थ वंशानुगत रूप से पौधों के पोषण हेतु प्राप्त होने लगते हैं। प्राप्त होने वाले खनिज पदार्थ अपने पैतृक पदार्थ यानी जैसी चट्टानें होंगी, मान लीजिए चट्टान में कैल्शियम ज़्यादा है, मैग्नीशियम ज़्यादा है, सल्फर ज़्यादा है, तो वहाँ की जो मिट्टी होगी उसमें भी जो है ये तत्व जो है ज़्यादा होंगे। जबकि पौधे एवं जीवों के अंश जो कि जिनको हम ह्यूमस कहते हैं या कार्बनिक अंश कहते हैं मिट्टी का, इसके अपघटन के बाद उसमें धारित पोषक तत्व सरल रूप में पौधों के लिए ह्यूमस के फॉर्म में प्राप्त हो जाते हैं। अब इसको समझिए थोड़ा सा इस चार्ट के माध्यम से। चार्ट से आपको चीज़ें समझने में आसानी होती है। हवा और पानी से अधिकांशतः हमको क्या मिलता है, मतलब हमको क्या, पौधों को कार्बन मिलेगा कैसे, अभी हमने पीछे भी देखा था, कार्बन डाइऑक्साइड से, हाइड्रोजन एच टू ओ से मिलेगा और ऑक्सीजन जो है ऐसे भी मिलेगा और इससे भी मिलेगा, ठीक है। मृदा ठोस पदार्थ से जो है पौधों को क्या-क्या मिलेगा, nitrogen, phosphorus, potassium, magnesium, sulphur और कैल्शियम। ये सब प्रश्न हैं, यहीं से प्रश्न आपको निकल के आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। फिर मृदा ठोस पदार्थों से और क्या मिलता है, iron, magnesium, boron, zinc, molybdenum, chlorine, copper, nickel. यानी जो सत्रहों इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स हैं वो हमको प्राकृतिक रूप से इस तरह से स्रोतों से प्राप्त होते हैं। इसी को थोड़ा सा आप याद रखिए। अब ये जो इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स का हमने क्लासिफिकेशन देखा है वही हमको आगे पढ़ना है। थोड़ा सा उसके बारे में थ्योरेटिकल कुछ बातें जान लेते हैं, बेसिक बातें हम अब तक समझ चुके हैं। तो जो माइक्रो और मेजर न्यूट्रिएंट्स हैं, माइक्रो और मैक्रो हमने दो बड़े भागों में बांटा था ना, तो इसमें से हम मैक्रो की बात कर रहे हैं। ये वे आवश्यक पोषक तत्व हैं जो पौधों की वृद्धि एवं विकास के लिए आनुपातिक रूप से ज़्यादा मात्रा में, अब इनकी मात्रा क्या है, सामान्यतः 500 ppm पार्ट पर मिलियन से अधिक होते हैं। हमने कहा था ना कि जो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उनकी ज़्यादा मात्रा में आनुपातिक रूप से पौधों को ज़रूरत होती है, इसीलिए उनको मैक्रो न्यूट्रिएंट्स जो है या मेजर न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। उन्हें मुख्य पोषक तत्व इसीलिए कहा जाता है। जैसे कि कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ये हमारे वो भी थे, क्या थे, स्ट्रक्चरल एलिमेंट्स भी थे, लेकिन ये भी जो है हमारे मैक्रो न्यूट्रिएंट्स में आते हैं। उसके अलावा nitrogen, phosphorus, potassium, magnesium, sulphur और कैल्शियम, ये सभी जो है इनको हम फिर भागों में बांटते हैं। तो स्ट्रक्चरल की हमने बात कर ली। अब स्ट्रक्चरल में हमको एक चीज़ यहाँ पर समझनी है कि स्ट्रक्चरल में पंचानवे परसेंट भाग जो है इन्हीं का बना होता है। जो आप जानते हैं ज़्यादातर चीज़ें जो है कार्बन, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन से ही निर्मित हैं। तो कार्बन का अंश कितना होता है, 45%, ऑक्सीजन का 45% और हाइड्रोजन जो है 4 से 5% होता है। तो ये इसका महत्व हो गया।
अब हम प्राथमिक पोषक तत्वों की बात करें, प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स की, उसमें हमने macronutrients को दो भागों में बांटा था ना, प्राइमरी और सेकेंडरी macronutrients. तो प्राइमरी में हमने तीन को रखा था, किसको किसको, रिवीजन करते चलिए, नाइट्रोजन को, फास्फोरस को और पोटेशियम को, क्योंकि इनकी मात्रा जो है पौधों में ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, इसलिए macronutrients की। सेकेंडरी में हमने रखा था मैग्नीशियम को, सल्फर को, कैल्शियम को, ये जो है हमने सेकेंडरी macronutrients में रखा था। और इनको द्वितीयक क्यों कहते हैं, ये भी एक सोचने की बात है कि इनको सेकेंडरी नाम क्यों दिया गया है, क्योंकि इन्हें सीधे या एकल तौर पर व्यावसायिक उर्वरकों के रूप में खेतों में नहीं डाला जाता। ये हमेशा जो है किसी न किसी जो है कई सारे एलिमेंट्स के एक सामूहिक फर्टिलाइजर में इन, इनका जो है कुछ ना कुछ अंश होता है। ऐसा नहीं है कि केवल एक हमने जो है फर्टिलाइजर बना लिया सल्फर का और हमने जो है उसका छिड़काव कर दिया, तो इसीलिए इनको सेकेंडरी कहा जाता है कि किसी न किसी जब इनका व्यावसायिक तौर पर इनकी इनके लिए फर्टिलाइजर बनाया जाता है इनकी कमी के लिए, तो उसमें एक सिंगल का प्रयोग ना करके एक से अधिक जो है न्यूट्रिएंट्स को एक साथ मिलाया जाता है। और इन तत्वों का मुख्य उद्देश्य प्राथमिक पोषक तत्वों की पूर्ति करना होता है। इनका मुख्य उद्देश्य क्या है? प्राथमिक पोषक तत्वों की पूर्ति, क्योंकि अगर इनकी कमी हो गई तो जो प्राइमरी न्यूट्रिएंट्स हैं वो भी कम हो जाएंगे, और ये जब जो है ऑप्टिमम मात्रा में रहेंगे तो जो प्राइमरी वाले हैं उनकी कमी भी पूरी होती रहेगी। तो इसीलिए जो इनको सेकेंडरी कहा जाता है। अगली कैटेगरी है हमारी गौण पोषक तत्व, सूक्ष्म पोषक तत्व, या इसी को हम जो है माइनर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स या ट्रेस एलिमेंट्स भी कहते हैं। कभी-कभी ट्रेस शब्द से आप कंफ्यूज हो जाते हैं, तो जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है वही ट्रेस एलिमेंट भी है। तो इनमें जो है इनकी जो सामान्य आवश्यकता होती है पौधों को वो 50 ppm, 50 पार्ट पर मिलियन से कम होती है। वैसे इनकी रेंज जो होती है 0.1 से लेके 200 ppm तक हो सकती है, लेकिन यहाँ पर ऑन एन एवरेज और जनरल बात कही गई है कि 50 ppm तक जो है इनकी सामान्य आवश्यकता होती है। अब इनके नाम फिर से जो है चाहे याद कर लीजिए, iron, manganese, boron, zinc, molybdenum, chlorine और कॉपर। आपको माइक्रोन्यूट्रिएंट्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स इनके जो है नाम याद रखने होंगे, चाहे आप किसी ट्रिक का को फॉलो करें, चाहे जिस तरीके से याद करें, लेकिन आपको ये याद रखने होंगे क्योंकि इसी तरह से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे।
अब पोषक तत्वों की जब कमी हो जाती है तो पौधों में कई सारे लक्षण उभरते हैं। तो पौधे विभिन्न पोषक तत्व मृदा से ग्रहण करते हैं, इसलिए मृदा में पोषक तत्वों का अभाव होने पर उसके लक्षण पौधों के विभिन्न स्टेजेस में दिखने को मिलते हैं। कभी जो है वो सीडलिंग स्टेज में ही दिखेगा, कभी उससे बड़ा स्टेज में दिखेगा, कभी जब फ्लावरिंग स्टेज में आएगा तब दिखेगा। तो पौधे अपने जीवन चक्र को पूरा करने के लिए मृदा से विभिन्न प्रकार के पोषक तत्व ग्रहण कर सक करते हैं। मृदा में विभिन्न पोषक तत्वों की उपलब्धता किस पर डिपेंड करती है, अगर उसमें पोषक तत्वों की उपलब्धता है या नहीं है, ये बातें किस पर डिपेंड करेंगी। मृदा में नमी कैसी है यानी Soil मॉइस्चर कैसा है, मृदा में जो है जो जैविक कार्बन है यानी ऑर्गेनिक कार्बन है वो कित, किस मात्रा में है, जो हमारी मिट्टी है उसका फिजिकल, केमिकल और ऑर्गेनिक प्रॉपर्टीज़ कैसी है, यानी हिंदी में भौतिक, रासायनिक और जैविक गुण उस मिट्टी के कैसे हैं, इस पर भी डिपेंड करेगा। तो ये बड़ी-बड़ी बातें हैं दो तीन जिस पर डिपेंड करेगा कि मिट्टी में पोषक तत्वों की उपलब्धता किस प्रकार की है। मृदा में इनसे किसी भी कारक का अनुकूल फेवरेबल अवस्था में ना होने पर, अगर ये फेवरेबल नहीं है, मान लीजिए उसमें नमी नहीं है, नमी नहीं है तो जो है जहाँ से मिट्टी में न्यूट्रिएंट्स आना है वो अवशोषित नहीं कर पाएगा। इसी तरह से अगर जो है उसकी भौतिक और रासायनिक संरचना फेवरेबल नहीं है तो उसमें न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाएगी। तो फेवरेबल नहीं होने पर इनमें से कोई भी दशा फसल और पोषक तत्वों की उचित मात्रा में ग्रहण नहीं कर पाएगी और पौधे में उस पोषक तत्व के अभाव के लक्षण स्पष्ट रूप से आपको दिखने लगेंगे। अब इनको भी जो है पौधों के अंदर विभिन्न पोषक तत्वों को अलग-अलग गतिशीलता के आधार पर विभाजित किया गया है। ये गतिशीलता क्या है? पोषक तत्वों की गतिशीलता, यानी जो न्यूट्रिएंट्स एलिमेंट हैं वो किस गति से एक स्थान से दूसरे स्थान पर, यानी उनकी मोबिलिटी के आधार पर इसको बांटा गया है। तो मोबिलिटी के आधार पर आपको इसका वर्गीकरण पूछा सकता है। तो मुख्य रूप से तीन प्रकार का होता है। एक तो गतिशील पोषक तत्व होते हैं यानी मूविंग न्यूट्रिएंट एलिमेंट होते हैं, दूसरे मध्यम गतिशील होते हैं मीडियम मूविंग होते हैं, और तीसरे होते हैं बहुत कम गतिशील यानी वेरी लेस मूविंग न्यूट्रिएंट। और एक और कैटेगरी कहीं कहीं पर पढ़ने में आती है कि जो अगतिशील होते हैं, जिन जो कोई भी गति जिनमें नहीं होती है, लेकिन वो जो है मुख्य नहीं माना जाता है, तो उसको यहाँ पर हम छोड़ते हैं। तो सबसे पहले कैटेगरी है गतिशील पोषक तत्व या मूविंग मोबिलिटी एलिमेंट्स कौन से हैं। तो मिट्टी में इनकी कमी होने पर वह पौधों के ऊपरी भाग में चले जाते हैं। मान लीजिए उदाहरण यहाँ पर लिखा है, जैसे नाइट्रोजन है, अगर नाइट्रोजन की किसी पौधे में कमी हो रही है तो नाइट्रोजन क्या करेगा, पौधे के ऊपरी भाग में चला जाएगा।
तो इससे क्या फ़ायदा? इससे फ़ायदा ये है कि जो जांच करता है, जो पौधों की और सॉइल की टेस्टिंग कर रहा है, अगर उसको ऊपरी भाग में नाइट्रोजन बहुत ज़्यादा इकट्ठा दिखता है और अपेक्षाकृत नीचे भाग में नहीं दिखता है तो वो समझ जाएगा कि इस मिट्टी में नाइट्रोजन की भारी कमी है। तो ये क्या करते हैं, ये मूविंग होते हैं, गतिशील होते हैं, ये ऊपर चले जाते हैं और इन तत्वों की कमी के लक्षण पौधे के निचली पत्तियों पर दिखाई देते हैं। कहाँ पर दिखाई देते हैं? पौधे की जो निचली पत्तियां होती हैं उस पर इसके लक्षण उभर कर आते हैं। अब ये तत्व कौन से हैं? नाइट्रोजन, फास्फोरस, मैग्नीशियम, क्लोरीन और सल्फर। इसको आप याद रखिएगा कि ये क्या है, ये गतिशील पोषक तत्व हैं। आगे बढ़ते हैं, मध्यम गतिशील, इसका मतलब क्या हुआ कि मृदा में इन तत्वों की कमी होने पर पौधों के मध्य भाग में इसके लक्षण दिखाई देते हैं। यानी इसके जो लक्षण हैं वो कहाँ पर आते हैं? बीच वाले भाग में पौधे के। कौन कौन से हैं ये तत्व? लोहा, जिंक, मैग्नीजी, मैग्नीज और मॉलिब्डेनम। तीसरी कैटेगरी थी बहुत कम गतिशील, वेरी लेस मोबाइल। तो मिट्टी में अगर इन तत्वों की कमी हो जाएगी तो इनके लक्षण पौधों के सबसे ऊपरी हिस्से की पत्तियों में दिखाई देंगे। कहाँ पर दिखाई देंगे? सबसे ऊपरी भाग की पत्तियों में। कौन से तत्व हैं ये? बोरान और कैल्शियम। तो ये पौधों में डायग्नोसिस के जो है सब तरीके हैं प्लांट पैथोलॉजी में कि किस तरह से जो है पौधों में अगर कोई रोग हो रहा है, कोई लक्षण दिख रहा है, जो है अगर वो डिफिशियंसी का सिम्टम है तो उससे हम कैसे पहचान सकते हैं कि वो कौन सी एलिमेंट की कमी हो रही है। अब जब मिनरल्स हैं ये क्या करते हैं? ये पौधे को पोषण प्रदान करते हैं। इनका जो है कुछ ना कुछ स्पेसिफिक रोल होता है, कोई पत्तियों के लिए, कोई जड़ों के लिए, कोई तने के लिए, कोई फ्लावरिंग के लिए। तो उसको जो है आप इस चित्र में देख सकते हैं। अभी इसको हम वन बाय वन एक एक मिनरल के साथ में देखेंगे। तो फूल का जो विकास होता है, आप ये देख रहे हैं फूल, फूल के विकास में मॉलिब्डेनम क्या करता है? ये परागण के विकास में मदद करता है। कॉपर क्या करता है? ये मुरझान को रोकता है। और बोरान क्या करता है? ये परागण बनने में मदद करता है। इसी तरह से फलों के विकास में जिंक का रोल होता है। ये जिंक क्या करता है? क्योंकि आप जानते हैं फल जो है वो क्या होते हैं? कार्बोहाइड्रेट में रिच होते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट का निर्माण बोरान और क्या करता है? फल बनने में मदद करता है, शर्करा के उत्पादन में मदद करता है और परिपक्वता यानी उसकी राइपनिंग में, मैच्योरिटी और राइपनिंग में। यहीं पर फल के विकास में कॉपर का क्या योगदान है? फलों और सब्जियों में जो विशेष सुगंध होती है, स्मेल होता है, वो कॉपर उसमें डेवलप करता है। तने के विकास में यानी स्टेम के जो है विकास में क्या होता है, जिंक का रोल यहाँ पर आ जाता है। ये क्या करता है, प्रोटीन संश्लेषण यानी प्रोटीन सिंथेसिस की जो दर होती है उसको ये बढ़ा देता है। आयरन क्या करता है, ये पौधे की वृद्धि को नियंत्रित करता है। कॉपर कोशिका भित्ति यानी सेल वाल को मजबूती प्रदान करता है। अब आगे आइए, इधर चलते हैं। बीज, सीड के डेवलपमेंट में बोरान और जिंक का रोल है। बोरान जो है बीज बनने की प्रक्रिया में मदद करता है और जिंक जो है बीज, ये भी बीज बनने में मदद करता है। पत्ती का विकास, इसमें मैग्नीज और कॉपर का बहुत रोल है। मैग्नीज का रोल क्यों है, क्योंकि क्लोरोफिल में आप जानते हैं कि मैग्नीज एक इसेंशियल तत्व की तरह उसमें पाया जाता है। तो मैग्नीज और कॉपर ये जो है क्लोरोफिल के निर्माण में, और लोहा या आयरन जो है ये भी क्लोरोफिल के निर्माण में एक उत्प्रेरक यानी एक एंजाइम की तरह काम करता है। वहाँ पर जड़ों के विकास में आयरन और जिंक का योगदान होता है। आयरन क्या करता है, दाल वाली जो दलहनी फसलें होती हैं इसमें ग्रंथि का निर्माण, जो लेग हीमोग्लोबिन और जो नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए आवश्यक जो है ग्रंथियों के जो रूट नोड्यूल्स बनते हैं, जिसको हम जो है नाइट्रोजन फिक्सेशन में पढ़ते हैं, उसके लिए ऑक्सीजन की आपूर्ति जो है आयरन से होती है और जिंक जो है शुरुआती अवस्था में जड़ के विकास के लिए सहायक होता है। तो इस तरह से अगर एक पौधे में इन जो है इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स का क्या रोल है उसको हम यहाँ पर समझ सके। अब एक एक करके देख लेते हैं, जो हमने पीछे देखा उसी को यहाँ दोहरा लेते हैं। जितना ज़्यादा आप रिवाइज करेंगे उतना आपको जो है ये सब चीज़ें याद होती जाएंगी। फ्लावर के डेवलपमेंट में मॉलिब्डेनम जो है परागण यानी पॉलिनेशन में, कॉपर क्या करता है ये मुरझान को रोकने में, और बोरान क्या करता है ये परागण बनने में। बीज के विकास में डेवलपमेंट ऑफ सीड में जिंक बीज में बनने में मदद करता है, बोरान बीज बनने की प्रक्रिया में मदद करता है। फलों में अभी हमने बात की थी, जिंक क्या करता है ये कार्बोहाइड्रेट के निर्माण को प्रोत्साहित करता है। बोरान फलों के निर्माण में क्या योगदान देता है, फल बनने में, शर्करा के यानी शुगर के उत्पादन में और मैच्योरिटी में, राइपनिंग में। कॉपर फल में क्या करता है, फलों और सब्जियों में ये एक फ्रेगनेंस जो होती है, सुगंध, उसके लिए जो है जिम्मेदार होता है। डेवलपमेंट ऑफ स्टेम में कॉपर का रोल है सेल वाल को मजबूती देना। जिंक का रोल है जो है प्रोटीन सिंथेसिस की दर को बढ़ा देना, और लोहे का रोल है प्लांट ग्रोथ में मदद करना।
पत्तियों के विकास में आयरन क्या करता है, क्लोरोफिल का निर्माण करता है, एक जो है कैटलिस्ट की तरह जो है। मैग्नीज क्या करता है, मैग्नीज, कॉपर और मैग्नीज जो है ये पर्णहरित यानी क्लोरोफिल के डेवलपमेंट में योगदान देते हैं। जड़ों के विकास में आयरन जो है दलहनी फसलों में रोट नोड्यूल्स में जो है क्या करता है, ऑक्सीजन की सप्लाई करता है। जिंक क्या करता है, प्राइमरी स्टेज में जो है जड़ों के विकास में मदद करता है। तो इस प्रकार जो है पादप अपना पूर्ण विकास करने के लिए एक एक पोषक तत्व को अपने अलग अलग अंग के विकास में प्रयोग करते हैं और इन पोषक तत्वों का तय स्थान में अनुपस्थित होने पर उस स्थान में असमानता की जो है जांच मृदा की जांच में यानी सॉइल टेस्ट करवा के खेत के स्वास्थ्य के बारे में जाना जा सकता है। अब मृदा में उपलब्ध पोषक तत्वों की मात्रा के क्रांतिक स्तर क्या होते हैं, क्रिटिकल लेवल। देखिए ये पूरी टेबल यहाँ पर बनी है, पूरी टेबल रटने की जरूरत नहीं है। जो इसेंशियल वाले कुछ एलिमेंट्स हैं उनके बारे में जो है ज़रूर आप याद कर सकते हैं। यहाँ पर पोषक तत्व और कुछ गुण दिए हुए हैं, जैसे पीएच मान है तो क्या ऑप्टिमम जो है उसका है। तो यहाँ पर ये जो रेंज दिखाई गई है ये क्या है, ये डिफिशियंसी को शो कर रहा है, कमी की। यानी अगर साढ़े छः पीएच से कम मान है मिट्टी का तो वो पीएच जो है मिट्टी में पीएच मान की कमी दिखाता है, यानी वो मिट्टी ज़्यादा अम्लीय हो रही है पौधे के लिए। कुछ खास पौधों के लिए तो वो महत्वपूर्ण हो सकती है, लेकिन जो है ज़्यादातर फसलों के लिए वो मिट्टी उपयुक्त नहीं है। और मध्यम का मतलब क्रांतिक, इसी को क्रांतिक कहा गया ना, क्रिटिकल। क्रिटिकल का मतलब ये होता है कि वो दोनों साइड से जो है वो मान, एक साइड तो जो है कम वाले, कम से थोड़ा सा ज़्यादा होता है और बहुत ज़्यादा से थोड़ा कम होता है, यानी जो है ये क्या होता है, एक बैलेंस्ड जो है मान होता है जिसमें फेवरेबल ग्रोथ जो है प्लांट की संभव है। जैसे कि साढ़े छः से साढ़े आठ का जो पीएच रेंज है ये मिट्टी के लिए बहुत ही अच्छा है, और इससे ज़्यादा आ जाएगा तो हम उसको उच्च पीएच कहेंगे, यानी जो है ये फिर जो है गड़बड़ हो जाएगी मिट्टी, मिट्टी अच्छी नहीं मानी जाएगी। इसी तरह से नाइट्रोजन की अगर हम बात करें तो 280 से 560 अगर इसकी किलोग्राम पर हेक्टेयर है मात्रा, तो ये जो है क्रिटिकल लेवल है, मध्यम लेवल है और ये अच्छी मिट्टी मानी जाएगी नाइट्रोजन के मामले में। लेकिन 280 से कम हो गया या 560 से ज़्यादा हो गया तो ये मिट्टी जो है उतनी अच्छी नहीं होगी नाइट्रोजन के लेवल पे। इसी तरह से फास्फोरस, पोटेशियम, सल्फर, जिंक, इन सभी के मान यहाँ पर दिए हुए हैं जो कि क्रिटिकल कहलाते हैं।
अब मिट्टी का जो पीएच होता है, जिसके बारे में अभी हमने चर्चा की, इसको अलग से समझ लेते हैं क्योंकि इस पे जो है क्वेश्चन डायरेक्ट आते हैं। अलग अलग पोषक तत्वों के पौधों को उप, की उपलब्धता मृदा पीएच मान के आधार पर हो सकती है। यानी आप ये समझ सकते हैं कि जो न्यूट्रिएंट्स हैं, जो Mineral nutrients हैं, वो ज़्यादातर आयनिक फॉर्म में एब्जॉर्ब होते हैं। जैसे Cl है तो क्लोरीन माइनस होता है, Mg है तो प्लस होता है। तो ऐसी दशा में वो अच्छे से मिट्टी में उपलब्ध हों, उसके लिए मिट्टी का पीएच जो है एक ऑप्टिमम लेवल में होना जरूरी है। अगर मिट्टी जो है बहुत ज़्यादा एसिडिक है या बहुत ज़्यादा अल्कलाइन है, कहने का मतलब बहुत ज़्यादा अम्लीय है या बहुत ज़्यादा क्षारीय है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, ऐसी स्थिति में जो एलिमेंटल मिनरल्स हैं वो वहाँ पर जो है कम हो जाएंगे। तो मुख्य पोषक तत्व जैसे नाइट्रोजन, पोटेशियम, कैल्शियम, सल्फर आदि की उपलब्धता 5.5 से 6.5 पीएच मान पर पर्याप्त होती है। सभी का अलग अलग होता है। तो जो नाइट्रोजन, पोटेशियम, कैल्शियम और सल्फर है, ये 5.5 टू 6.5 पीएच मान पर पर्याप्त होती है। फास्फोरस की सबसे अधिक उपलब्धता जो है 5 से 6.5 पीएच मान पर होती है। और अम्लीय मृदाओं में मुख्य पोषक तत्वों की उपलब्धता कम हो जाती है। अगर एसिडिक मृदा है, मृदा अम्लीय है, तो उसमें जो है पोषक तत्वों की कमी हो जाएगी। इस प्रकार क्षारीय मृदाओं में सूक्ष्म एवं मुख्य पोषक तत्वों की उपलब्धता कम हो जाती है। इसी तरह से जो है अगर एल्कलाइन Soil है तो उसमें सूक्ष्म और मुख्य पोषक तत्वों की जो है उपलब्धता कम हो जाती है। अब ये डायग्राम जो है इसको समझने का तरीका ये है, जो जो ग्रीन है, जहाँ जहाँ ग्रीन है वो उसके लिए ऑप्टिमम लेवल है। चलिए एक उदाहरण ले लेते हैं। मान लीजिए हम जो है यहाँ पर हम नाइट्रोजन की बात करते हैं, तो नाइट्रोजन आप देख रहे हैं यहाँ से और यहाँ तक लगभग ग्रीन है, यानी ये नाइट्रोजन के लिए ग्रीन जोन है, बढ़िया जोन है। अब ये जोन कहाँ से आया, 6 से 7.5 इस रेंज में अगर जो है नाइट्रोजन के लिए पीएच है तो नाइट्रोजन बढ़िया मात्रा में उसमें होगा। इसी तरह से आयरन आप देख सकते हैं, आयरन जो है 6 से 4 वाली जो है पीएच की रेंज में सबसे अच्छा होता है। मैग्नीज जो है 5 से 7.5 तक जो है आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। तो ये जो है जितने भी इसेंशियल न्यूट्रिएंट्स हैं उनके बारे में बताया गया है कि पीएच इसमें ऑप्टिमम जो है क्या रिक्वायर्ड होता है। तो दोस्तों आज के लेक्चर में हमने जो है यहाँ तक कवर किया। अभी जो है इन एलिमेंट्स की कमी से क्या लक्षण उभरते हैं, क्या रोग हो सकते हैं फसलों में, इनको कैसे दूर किया जाता है, इनका जो है मैनेजमेंट किया कैसे किया जाता है, ये सभी जो है हम आगे डिस्कस करेंगे। तो फिलहाल अभी के लिए नमस्कार, मिलते हैं, धन्यवाद।